नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आप सभी का तहे दिल से अभिनंदन करता हूं आपके भरोसेमंद YouTube channel all exam guide guru पर। आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है। आज के वीडियो में मैं आपके लिए 100 mcq questions current affairs के लेकर आया हूं, जो कि जनवरी से लेकर मई तक के महीने के हैं, यानी कि आपका बहुत अच्छा रिवीजन होने वाला है। मैं इस वीडियो में आपके लिए टाइमर भी दूंगा। हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पाँच सेकंड का समय मिलेगा। पाँच सेकंड में आपको आंसर देना है। आपको चेक भी करना है कि आपसे कितना करंट अफेयर्स बन रहा है, स्कोर क्या होता है, सौ में से कितना अटेम्प्ट कर पा रहे हैं आप। इससे आपकी तैयारी का भी आपको पता चलेगा। तो दोस्तों प्लीज़ सभी वीडियो को सबसे पहले ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने ग्रुप्स में, जिनसे और सभी स्टूडेंट्स के पास भी ये वीडियो पहुंचे और वो भी इस वीडियो को देख सकें। और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ऑल एग्जाम स्पेशल वीडियो है, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप अपने ग्रुप में भी शेयर कर सकते हैं और आप भी पढ़ सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। भारतीय उच्चायोग द्वारा किस देश में कला प्रदर्शनी का आयोजन किया गया? राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन के लिए बताइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय उच्चायोग द्वारा बांग्लादेश में कला प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। किस राज्य सरकार ने चरण पादुका पहल की शुरुआत की है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो चरण पादुका जो है पहल की शुरुआत मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की है। जो गरीब लोग हैं उनके लिए स्लीपर्स, जूते वगैरह बांटने का एक सरकार की तरफ से आ, कहें तो काम शुरू किया गया है। उसी काम को चरण पादुका पहल का नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष में अपना पहला उपग्रह भेजा है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हाल ही में अंतरिक्ष में अपना पहला उपग्रह इथोपिया ने भेजा है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। यूरोप में कोरोना वायरस फ्री होने वाला पहला देश कौन बना है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यूरोप में कोरोना वायरस फ्री होने वाला पहला देश स्लोवेनिया बना है। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो बेरोजगारों के लिए, युवाओं के लिए होप पोर्टल उत्तराखंड सरकार ने शुरू किया है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अपना स्कोर जरूर शेयर करिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस देश ने अपनी सड़क का नाम बदलकर टैगोर स्ट्रीट रखा है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हाल ही में इजराइल ने अपनी एक सड़क का नाम बदलकर टैगोर स्ट्रीट रखा है रविंद्रनाथ टैगोर जी के सम्मान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में किसने मिशन सागर शुरू किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मिशन सागर भारत के द्वारा शुरू किया गया एक अभियान है जिसमें विदेशी, विदेश में फंसे भारतीयों को समुद्र के मार्ग से वापस देश में लाने की नौसेना के द्वारा कोशिश की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किसने आयुष संजीवनी ऐप का शुभारंभ किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो आयुष संजीवनी एप्लीकेशन जो है डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह ने शुरू की है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस देश ने एक अंतरिक्ष रॉकेट द लॉन्ग मार्च 5B का सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो एक देश जिसने रॉकेट द लॉन्ग मार्च 5B को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है उसका नाम है चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में किसने ऑपरेशन समुद्र सेतु शुरू किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ऑपरेशन समुद्र सेतु भारतीय नौसेना के द्वारा शुरू किया गया एक कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में किसे राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने न्यूयॉर्क की संघीय अदालत में न्यायाधीश नियुक्त किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संघीय अदालत में न्यायाधीश सरिता कोमती रेड्डी को नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय मूल की हैं, महिला हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने न्यूयॉर्क की संघीय अदालत में न्यायाधीश की नियुक्ति दी है सरिता कोमती रेड्डी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। कौन सा देश 2020 के अंत तक आर्कटिक जलवायु की निगरानी के लिए अपना पहला एम उपग्रह लॉन्च करेगा? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कौन सा देश 2020 के अंत तक आर्कटिक जलवायु की निगरानी के लिए अपना एम उपग्रह लॉन्च करेगा? तो रूस उपग्रह लॉन्च करेगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुर्खियों में रही बोडो जनजाति का संबंध किस राज्य से है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो सुर्खियों में रही बोडो जनजाति जो है असम राज्य से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने उम्बार आंगनवाड़ी नामक अनूठी पहल शुरू की है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो उम्बार आंगनबाड़ी नामक अनूठी पहल जो है गुजरात सरकार ने शुरू किया। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना शुरू की है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की है। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। किस देश के वित्त मंत्री ने बाउंस बैंक ऋण योजना का अनावरण किया है? राइट आंसर क्या है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बाउंस बैंक ऋण योजना का अनावरण ब्रिटेन सरकार ने किया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्रिटेन के वित्त मंत्री ने इस योजना का अनावरण किया है। अगला प्रश्न, हाल ही में ड्रोन के माध्यम से गांव में संपत्ति की निगरानी रखने के लिए कौन सी एप्लीकेशन लॉन्च की गई है? राइट आंसर क्या है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ड्रोन के माध्यम से गांव में संपत्ति की निगरानी रखने के लिए स्वामित्व एप्लीकेशन लॉन्च की गई है हाल ही में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संपर्क दीदी एप्लीकेशन किस राज्य सरकार ने लॉन्च की है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संपर्क दीदी एप्लीकेशन उत्तराखंड राज्य सरकार ने लॉन्च की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस पोर्टल को लॉन्च किया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ई ग्राम स्वराज पोर्टल, स्वामित्व योजना पोर्टल, इन दोनों को ही लॉन्च किया है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्चुअल अदालतों के जरिए, वर्चुअल अदालत मतलब डिजिटली आप केस की सुनवाई कर सकते हैं, ऐसा पहला राज्य कौन सा बना है जिसने वर्चुअल अदालतों को शुरू किया है? राइट आंसर क्या है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो वर्चुअल अदालतों के जरिए सुनवाई करने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया गया, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को हर साल मनाते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में जारी world Prem world press freedom index में भारत कौन से नंबर पर है? क्या उत्तर होगा, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में जो है शीर्ष पर कौन है? भारत। यहाँ पर क्वेश्चन कुछ और था, मैंने पढ़ कुछ और दिया। हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में शीर्ष पर कौन सा है? तो नॉर्वे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्न में से संयुक्त राष्ट्र से दुनिया के पहले जैविक राज्य का पुरस्कार किसने जीता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र से दुनिया के पहले जैविक राज्य का पुरस्कार भारत के राज्य सिक्किम ने जीता है। ऑप्शन नंबर ए क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में सबसे बड़ा मुफ्त भोजन कार्यक्रम मिशन अन्ना सेवा किसने शुरू किया है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हाल ही में सबसे बड़ा मुफ्त भोजन कार्यक्रम मिशन अन्ना सेवा रिलायंस फाउंडेशन ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मून जे इन किस देश के फिर से राष्ट्रपति बने हैं बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मून जे इन जो हैं दक्षिण कोरिया के फिर से राष्ट्रपति बने हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सार्वजनिक स्थान पर थूकना आपदा प्रबंधन अधिनियम की किस धारा के तहत दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? बतलाइए राइट आंसर क्या है। चलिए देखते हैं। तो सार्वजनिक स्थान पर थूकना धारा इक्यावन के तहत दंडनीय अपराध है, जो कि आपदा प्रबंधन अधिनियम की एक धारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्न में से किसे world golf hall of fame के नाम में शामिल किया गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। गोल्फ के हॉल ऑफ फेम में टाइगर वुड्स को नामित किया गया है, शामिल किया गया है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में किस देश ने भारत को एंटी शिप मिसाइल और टारपीडो बेचने की मंजूरी दी है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत को एंटी शिप और टारपीडो बेचने की मंजूरी अमेरिका ने दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह में किसे शामिल किया गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह में रघुराम राजन को नियुक्ति मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मानव संसाधन मंत्रालय के द्वारा किस वेब पोर्टल का शुभारंभ किया गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मानव संसाधन मंत्रालय के द्वारा युक्ति नाम का वेब पोर्टल शुरू हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में विजडन ने किसे विश्व में 2020 का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का खिताब दिया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो विजडन ने 2020 में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी वैन स्टेक को खिताब दिया है, वैन स्टोक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोरोना वायरस की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई थी। चीन का वुहान शहर किस प्रांत में है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो चीन का वुहान शहर हुबेई प्रांत में है, जहां से कोरोना वायरस की शुरुआत हुई थी। पीएम केयर्स फंड में दान की गई राशि को एकत्र करने के लिए केंद्र सरकार ने किस बैंक को नामांकित किया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पीएम केयर्स फंड में दान की गई राशि को एकत्र करने के लिए इंडियन ओवरसीज बैंक को नामांकित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री को हीरो टू एनिमल्स अवार्ड से सम्मानित किया गया बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हीरो टू एनिमल अवार्ड से ओडिशा के मुख्यमंत्री को सम्मानित किया गया है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत ने सबसे ताकतवर संचार उपग्रह कौन सा है जिसे हाल ही में लॉन्च किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत ने सबसे ताकतवर संचार उपग्रह जी सैट थर्टी को हाल ही में लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में न्यायमूर्ति राजेश ओसवाल किस राज्य के हाईकोर्ट के न्यायाधीश बने हैं बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राजेश ओसवाल जो हैं जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट के न्यायाधीश बने हैं हाल ही में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य सरकार ने एक नया कार्यक्रम प्रज्ञा शुरू किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो प्रज्ञा कार्यक्रम जो है असम सरकार ने शुरू किया है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कोरोना वायरस के लिए एंटीबॉडी परीक्षण शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो एंटीबॉडी परीक्षण शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश भारत है, जो कि कोरोना वायरस से निपटने में मदद देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा किस राज्य में शुरू हुई है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा महाराष्ट्र राज्य में शुरू हुई है, महाराष्ट्र और पुणे के बीच में चलती है। अगला प्रश्न, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री कोरोना वायरस टेस्ट में पॉजिटिव पाए गए थे कुछ समय पहले बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हाल ही में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कुछ समय पहले कोरोना वायरस टेस्ट में पॉजिटिव पाए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस संस्था ने कोरोना वायरस के प्रभाव से निपटने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के सहयोग से कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म जो है विश्व आर्थिक मंच ने लॉन्च किया है कोरोना वायरस से कहें तो बचने के लिए, निपटने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में किस देश ने सैन्य संचार के लिए अत्यधिक उन्नत हाई फ्रिक्वेंसी उपग्रह लॉन्च किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सैन्य संचार के लिए अत्यधिक उन्नत हाई फ्रिक्वेंसी का उपग्रह अमेरिका ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से हिंद महासागर आयोग के पांचवें पर्यवेक्षक के रूप में कौन सा देश शामिल हुआ है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हिंद महासागर आयोग के पांचवें पर्यवेक्षक के रूप में भारत शामिल हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किसने पहला Mathrubhumi book of the year पुरस्कार जीता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो Mathrubhumi book of the year पुरस्कार पहला विनोद शुक्ला ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय हरित वाहिनी योजना को किस राज्य में शुरू किया गया बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राष्ट्रीय हरित वाहिनी योजना को जम्मू कश्मीर राज्य में शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रखा गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा प्रगति मैदान, जो कि दिल्ली में स्थित है, उस मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा अंतर्राष्ट्रीय केला सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय केला सम्मेलन का आयोजन तिरुचिरापल्ली में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर किस राज्य में खुला है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर तेलंगाना राज्य में खुला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य में उड़ान योजना के अंतर्गत बीदर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो उड़ान योजना के अंतर्गत बीदर हवाई अड्डे का उद्घाटन कर्नाटक राज्य में शुरू किया गया। जो भी इस चैनल पर नए हैं, मैं आप सभी को बता दूं, रात में 10 बजे करंट अफेयर्स की रोज क्लास होती है। और अगर आप सभी ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। साथ साथ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना और शेयर ज़रूर कर देना अपने अपने ग्रुप में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? हाल ही में किसे कल्पक्कम चावला, माफ करिएगा, कल्पना चावला एक्सीलेंस अवार्ड देने की घोषणा की गई है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कल्पना चावला एक्सीलेंस अवार्ड दिलराज सिंह, दिलराज प्रीत कौर के लिए देने की बात हुई है। कल्पना चावला एक्सीलेंस अवार्ड दिलराज प्रीत कौर को मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत की पहली निर्यात फ्रूट ट्रेन को किस राज्य से रवाना किया गया बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो निर्यात फ्रूट ट्रेन जो है आंध्र प्रदेश से रवाना हुई, जो कि उन सभी राज्यों से होकर गुजरेगी जो फल के क्षेत्र में काफ़ी उन्नत हैं, और उन फलों को उस ट्रेन में अपलोड किया जाएगा और डायरेक्ट बंदरगाहों तक पहुंचेगी वो ट्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस राज्य की विधानसभा ई विधानसभा परियोजना के कार्यान्वयन से कागज रहित होगी? राइट आंसर क्या है बतलाइए। डिजिटल विधानसभा कौन सी होगी? चलिए देखते हैं। तो ई विधानसभा परियोजना अरुणाचल प्रदेश सरकार ने शुरू की है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने विधान परिषद को समाप्त करने का प्रस्ताव किया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विधान परिषद को आंध्र प्रदेश सरकार समाप्त करने जा रही है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य में इसरो ने छोटे उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए नया केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इसरो ने छोटे उपग्रह को लॉन्च करने के लिए तमिलनाडु राज्य में नया केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्ति मिली है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के नए महानिदेशक के रूप में जो है एपी माहेश्वरी को नियुक्ति मिली है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया के आठवें अजूबों की सूची में भारत के किस स्थल को शामिल किया गया है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो दुनिया के आठवें अजूबे के रूप में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को भारत के शामिल किया गया है। कहां पर है ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, किस राज्य में है और क्यों प्रसिद्ध है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके तो बताइए। विंग्स इंडिया 2020 अंतर्राष्ट्रीय विमानन प्रदर्शनी का आयोजन भारत के किस शहर में किया गया, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विंग्स इंडिया 2020 विमानन अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी जो है हैदराबाद में की गई। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में किस भारतीय ने अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी पर फतह हासिल की है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी पर मालावत पूर्णा ने फतह हासिल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन कहां चलाई जाएगी, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन जो है भारत के राज्य पश्चिम बंगाल के कोलकाता में चलाई जाएगी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? कलकत्ता पश्चिम बंगाल का यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस स्थान पर भारत की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी स्थापित की जा रही है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी कुशीनगर में स्थापित की जा रही है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्न में से कौन राज्य अपना पहला हिम तेंदुआ सर्वेक्षण करने जा रहा है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हिम तेंदुआ सर्वेक्षण जो है उत्तराखंड राज्य करने जा रहा है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ किसे नियुक्त किया गया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत का पहला chief of defence staff Bipin Rawat को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष बल की स्थापना की है? राइट आंसर क्या है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अंतरिक्ष बल की स्थापना यूएसए ने की है, अंतरिक्ष में भी अपनी फौज स्थापित करके। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में फीफा क्लब विश्व कप का खिताब किसने जीता, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो फीफा क्लब विश्व कप जो है लिवरपूल ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में अमरेश्वर प्रताप शाही ने शपथ ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन हाल ही में किस शहर में आरंभ हुआ बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन बैंकॉक में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। राष्ट्रीय स्वच्छ कोयला एवं विकास केंद्र का उद्घाटन कहां किया गया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राष्ट्रीय स्वच्छ कोयला एवं विकास केंद्र का उद्घाटन बेंगलुरु में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में माराकेच में अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो माराकेच में अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला जो है प्रियंका चोपड़ा बनी है। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं। इससे पहले वाले क्वेश्चन का आंसर बेंगलुरु है। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। किस hindi कवि को हाल ही में गंगाधर राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित किया गया बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो hindi कवि विश्वनाथ प्रसाद जी को गंगाधर राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस महिला खिलाड़ी को world athlete of the year 2019 खिताब से सम्मानित किया गया? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा दलेला मोहम्मद को सम्मानित किया गया athlete of the year 2019। Comment box में कमेंट करके बताइए कौन से देश की हैं, राइट आंसर क्या है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किसे उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्ति मिली है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में दत्ता पडस पडसलगीकर को, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। दत्ता पडसलगीकर को उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में हाल ही में नियुक्ति मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सोफी विल्मेस किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सोफी विल्मेस जो है बेल्जियम की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने फाइलेरिया के खिलाफ टीकाकरण अभियान शुरू किया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो फाइलेरिया के खिलाफ टीकाकरण अभियान उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दमन एवं दीव किस केंद्र शासित प्रदेश के साथ विलय करने की योजना में है, हो चुका है जिनका विलय बतलाइए। राइट आंसर क्या है?
चलिए देखते हैं। तो दमन और दीव जो है दादर और नगर हवेली के साथ में मिल चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत की लक्ष्मी पहल के लिए प्रधानमंत्री ने किसे एम्बेसडर नामित किया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत की लक्ष्मी पहल के लिए पीवी सिंधु को एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर प्लास्टिक कचरे से निर्मित देश के सबसे बड़े चरखे का उद्घाटन किस शहर में किया गया, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 150वीं जयंती पर प्लास्टिक कचरे से निर्मित देश के सबसे बड़े चरखे का उद्घाटन नोएडा में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एक समिति कौन सी है, किस समिति की सिफारिश पर भारतीय रिजर्व बैंक ने केंद्र सरकार को एक दशमलव सात छह लाख करोड़ रुपए दिए हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो केंद्र सरकार को रिजर्व बैंक ने विमल जालान समिति की अनुशंसा पर एक दशमलव सात छह लाख करोड़ रुपए दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य की विधान परिषद को समाप्त कर दिया गया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जम्मू कश्मीर की विधान परिषद को समाप्त कर दिया गया है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन है, अगला क्वेश्चन क्या है बतलाइए। हाल ही में किस बैलिस्टिक मिसाइल का पहली बार परीक्षण किया गया है, राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हाल ही में पहला परीक्षण बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि टू का किया गया है, ऑप्शन नंबर बी क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। जस्टिस अमरेश्वर प्रताप शाही किस हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो जस्टिस अमरेश्वर प्रताप शाही मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस देश ने महात्मा गांधी आधारित डाक टिकट जारी किया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो महात्मा गांधी आधारित डाक टिकट फिलिस्तीन ने जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का सबसे ऊंचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक कहां पर बनाया गया है, राइट आंसर क्या है? चलिए देखते हैं। तो भारत का सबसे ऊंचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक मनाली में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किसे स्वच्छता एम्बेसडर अवार्ड से सम्मानित किया गया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो स्वच्छता एम्बेसडर अवार्ड से सचिन तेंदुलकर अवार्ड दिया गया है, सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट कमांडर बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ है, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट कमांडर बनने का गौरव सालिजा धामी को प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस भारतीय एयरलाइन ने अपने विमान पर एक ओमकार का चिन्ह बनवाया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो एक ओमकार का चिन्ह एयर इंडिया ने अपने विमान पर बनाया है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस मंत्रालय ने ऑपरेशन धन धनुष शुरू किया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ऑपरेशन धनुष जो है रेल मंत्रालय ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, किस कार्बो वर्डे गणराज्य में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया है? कार्बो वर्डे गणराज्य गैम्बिया, आपने नाम सुना होगा। गैम्बिया में किसको नियुक्ति मिली है राजदूत की बतलाइए। राइट आंसर क्या है? चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा गोंडावर्ती वेंकट श्रीनिवासन को नियुक्ति मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसे तीर्थ किस तीर्थ स्थान को बेस्ट स्वच्छ आइकॉनिक जगह घोषित किया गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो तीर्थ स्थान वैष्णो देवी है जिसे बेस्ट स्वच्छ आइकॉनिक स्थान घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस देश ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of the green crescent उपराष्ट्रपति श्री वेंकटैया वेंकैया नायडू को प्रदान किया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो वेंकैया नायडू जी को, जो कि उपराष्ट्रपति हैं हमारे, order of the green crescent award Comoros ने दिया है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 2019 के लिए शांति के क्षेत्र में किसे नोबेल पुरस्कार मिला है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 2019 में अबी अहमद अली के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला पैरा एथलीट कौन बनी है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पहली भारतीय महिला पैरा एथलीट दीपा मलिक बनी है जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे ग्लोबल गोलकीपर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, स्वतंत्र भारत की पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन बनी है? राइट आंसर क्या है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो स्वतंत्र भारत की पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से द्रोणाचार्य पुरस्कार 2019 में किसने जीता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो 2019 का द्रोणाचार्य पुरस्कार मोहिंदर सिंह ढिल्लो, संजय भारद्वाज, रामबीर सिंह खोकर, इन सभी ने जीता है। अच्छा, इन सबने जीता है, लेकिन द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में मिलता है कमेंट बॉक्स में बताइए जरा, किस किस को पता है देखते हैं। हाल ही में विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन द्वारा किस देश को बर्ड फ्लू मुक्त देश घोषित किया गया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बर्ड फ्लू मुक्त देश जो है भारत को घोषित किया गया है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने हाल ही में किस देश को खसरा मुक्त घोषित किया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो खसरा मुक्त श्रीलंका को हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का पहला हाथी पुनर्वास केंद्र किस राज्य में बनेगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत का हाथी पुनर्वास केंद्र केरल राज्य में सबसे पहला बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने सेव ग्रीन स्टे क्लीन अभियान चलाया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सेव ग्रीन स्टे क्लीन अभियान पश्चिम बंगाल ने शुरू किया है। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। हाल ही में किसने लोकतंत्र के स्वर और रिपब्लिकन एथिक नामक पुस्तक लॉन्च की है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो लोकतंत्र के स्वर और रिपब्लिकन एथिक नामक पुस्तक एम वेंकैया नायडू जी ने लॉन्च किया है। तो दोस्तों ये थे 100 क्वेश्चंस करंट अफेयर्स के। वेरी इंपॉर्टेंट सीरीज आपके लिए आगे भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे आपको हमारे चैनल पर अपलोड होने वाले सभी टेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आपका कोई भी वीडियो ना छूटे। दोस्तों चैनल पर आपके लिए हर प्रकार के वीडियो हैं, current affairs, science, general awareness, सभी टॉपिक्स के वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिलेंगे और वीडियो की लिस्ट में भी मिलेंगे। आप होम पेज पर क्लिक करके जाकर वीडियोस देख सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे लिंक ले सकते हैं, हम आपके कमेंट पर लिंक शेयर कर देंगे। चैंपियंस, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और आप जिस जिस ग्रुप में जुड़े हुए हैं सभी ग्रुप में वीडियो को शेयर करिएगा। प्लीज़ आप सभी से अनुरोध है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जहां रहिए ज़बरदस्त रहिए। आप सभी का दिन शुभ हो।